Hello Friends, मेरा नाम है Sandy और आप देख रहे हैं GYAAN VIGYAAN। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे कि डेबिट कार्ड के बिना एटीएम से पैसे किस तरह से निकाले जा सकते हैं और दोनों के बीच में फ़ायदे और नुकसान क्या हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, BINA DEBIT CARD KE अगर आपको अपने अकाउंट से पैसा निकालना है तो आप ऐसा करने के लिए अपने मोबाइल बैंकिंग ऐप की मदद ले सकते हैं। आज के समय में लगभग हर बैंक अपने मोबाइल बैंकिंग ऐप में एटीएम से कैश विड्रॉल करने की फैसिलिटी देता है। दोस्तों, डेबिट कार्ड के साथ कई दिक्कतें हैं जो मोबाइल बैंकिंग ऐप का इस्तेमाल करने पर आपको नहीं झेलनी पड़ती हैं। आइए जानते हैं डिटेल में। डेबिट कार्ड की जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तब आप बैंक में अप्लाई करेंगे। तब अगर आप नॉन पर्सनलाइज्ड कार्ड लेते हैं तो वो अगर बैंक के पास होगा तो तुरंत मिल जाएगा, लेकिन अगर नहीं होगा तो आपको पर्सनलाइज्ड कार्ड ही लेना होगा, जिसे 15 से 20 दिन बाद या तो आपको बैंक में लेने आना पड़ेगा या आपके घर पर डाक द्वारा पहुंचाया जाएगा बैंक द्वारा। पर वहीं मोबाइल बैंकिंग के लिए आप जिस दिन अप्लाई करेंगे आपको उसी दिन मिल जाएगी। दोस्तों, डेबिट कार्ड भी दो तरह के होते हैं, पर्सनलाइज्ड कार्ड और non personalised card. Non personalised card वो कार्ड होते हैं जिनमें आपका नाम नहीं लिखा होता है। ये कार्ड बैंकों को लिमिट में मिलते हैं और कुछ ही कस्टमर्स को बैंक ये कार्ड दे पाती है। लेकिन मेन कार्ड होते हैं पर्सनलाइज्ड कार्ड। आज के टाइम पे ज़्यादातर लोगों के पास पर्सनलाइज्ड कार्ड होंगे जो बैंक 15 से 20 दिन लगाने के बाद देती है और उनमें आपका नाम लिखा होगा। पर्सनलाइज्ड कार्ड में नाम होता है और नॉन पर्सनलाइज्ड कार्ड में नाम नहीं होता है। डेबिट कार्ड जारी करवाने के लिए आपको बैंक को इशुएंस चार्ज देना पड़ता है, पर वहीं मोबाइल बैंकिंग आपको फ्री में मिल जाएगी। डेबिट कार्ड में एनुअल मेंटेनेंस चार्ज हर साल कटेगा। आप जितना ज़्यादा ट्रांजैक्शन कैपेसिटी वाला कार्ड लेंगे उतना ही ज़्यादा आपका एनुअल मेंटेनेंस चार्ज कटेगा। एनुअल मेंटेनेंस चार्ज हर कार्ड का अलग हो सकता है, जबकि मोबाइल बैंकिंग में एनुअल मेंटेनेंस चार्ज जैसी कोई चीज़ नहीं है। डेबिट कार्ड अगर ख़राब हो जाए तो री इशुएंस का अलग से चार्ज पड़ता है, पर वहीं मोबाइल बैंकिंग में ख़राब होने जैसा कुछ है ही नहीं। अगर डेबिट कार्ड खो जाए तो उसे ब्लॉक करवाने का भी झंझट है, पर वहीं मोबाइल बैंकिंग में खो जाने या ब्लॉक करने जैसी कोई चीज़ नहीं है। डेबिट कार्ड से एटीएम मशीन से जो मिनी स्टेटमेंट निकलता है उसमें आप सिर्फ 8 ट्रांजैक्शंस ही देख सकते हैं, यानी कि जो लेटेस्ट 8 ट्रांजैक्शंस होंगे, 8 ट्रांजैक्शंस सिर्फ वही दिखाई पड़ते हैं। जबकि मोबाइल बैंकिंग में आप अपने बैंक में आपके सभी खातों का बैलेंस जान सकते हैं, साथ ही कई महीनों के ट्रांजैक्शंस भी देख सकते हैं। डेबिट कार्ड से लगभग सभी बैंकों में एक महीने में एटीएम मशीन से 5 फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस या दस नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस फ्री कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा करने पर चार्ज लगता है। जबकि मोबाइल बैंकिंग से कितनी बार भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हैं बिना किसी चार्ज के, और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस भी बिना किसी चार्ज के कर सकते हैं। नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए तो आपको एटीएम तक भी जाना नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे ही वो सारे काम निपटा सकते हैं। डेबिट कार्ड से आप UPI ट्रांजैक्शंस नहीं कर सकते हैं, जबकि मोबाइल बैंकिंग ऐप से आप UPI ट्रांजैक्शंस भी कर सकते हैं। मोबाइल बैंकिंग ऐप को चलाना बहुत ही सिंपल है और बहुत ज़्यादा मोबाइल डाटा की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। आज के समय में अगर आपको डेबिट कार्ड से पैसा निकालना है तो डेबिट कार्ड अलग से रखना पड़ेगा, लेकिन वहीं मोबाइल बैंकिंग ऐप तो आपके मोबाइल में ही है, जो आप लगभग हर जगह लेके जाते ही हैं। आइए आप जानते हैं कि मोबाइल बैंकिंग ऐप के साथ अभी के समय में क्या परेशानियाँ हैं। मोबाइल बैंकिंग में कभी-कभी बैंक के सर्वर डाउन होने या आपके नेट के ना चलने की समस्या से भी आपको गुजरना पड़ सकता है। कई बैंकों में मोबाइल बैंकिंग ऐप से पैसा निकालने की लिमिट काफ़ी अलग है। जैसे एसबीआई में मोबाइल बैंकिंग ऐप से आप एसबीआई के एटीएम से बीस हज़ार रुपये तक कैश निकाल सकते हैं एक बार में, जबकि बैंक ऑफ बड़ौदा में आप पाँच हज़ार से ज़्यादा नहीं निकाल सकते हैं एक बार में। मोबाइल बैंकिंग की मदद से आप सिर्फ उसी बैंक की एटीएम से पैसा निकाल सकते हैं जिस बैंक का मोबाइल बैंकिंग ऐप है। किसी और बैंक की एटीएम मशीन से आप दूसरे बैंक की मोबाइल बैंकिंग ऐप से पैसा नहीं निकाल सकते हैं। अब दोस्तों, अगर आपके पास एसबीआई का अकाउंट है और एसबीआई की मोबाइल बैंकिंग ऐप आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी ऐप का इस्तेमाल करके पैसा निकालना अगर आपको है तो एसबीआई के एटीएम में ही जाना होगा। आप बैंक ऑफ बड़ौदा, पीएनबी या किसी और बैंक के एटीएम में जाकर पैसा नहीं निकाल पाएंगे मोबाइल बैंकिंग ऐप की मदद से। अब दोस्तों, डेबिट कार्ड के बिना भी आप एटीएम मशीन से पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ कमियां हैं जो मैंने अभी आपको बताई। फ़ायदे ज़्यादा हैं, कमियां कम हैं, लेकिन इनके बारे में अब पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिल गई है। मेरे हिसाब से आपके पास दोनों चीज़ें होनी चाहिए। डेबिट कार्ड तो लगभग सबने ले ही रखा होगा, ये तो कोई कहने की बात ही नहीं है। आज के टाइम पे लगभग सबके खाते में डेबिट कार्ड इशू है और सबके पास है। लेकिन मोबाइल बैंकिंग ऐप अगर आपने नहीं ले रखी है तो वो आप ज़रूर लें, वो एकदम फ्री होती है, लेने में कोई नुकसान नहीं है, कोई पैसा खर्चा नहीं होता है। जो आप लोग व्हाट्सएप पे नेट इस्तेमाल करते हैं उतने ही नेट में आपकी मोबाइल बैंकिंग ऐप भी चल जाएगी और आपके सारे काम पूरे हो जाएंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग मोबाइल बैंकिंग ऐप का इस्तेमाल भी ज़रूर करें और कोशिश ये करें कि डेबिट कार्ड के बजाय मोबाइल बैंकिंग ऐप से पैसा निकालने की आदत डालें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में आपने जाना कि BINA DEBIT CARD KE आप ATM मशीन से पैसा कैसे निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपका इससे संबंधित कोई भी सवाल है तो मुझसे कमेंट करके पूछें, मैं जवाब जरूर दूंगा। और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल GYAAN VIGYAAN को, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और ऑल पर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ। Thanks for watching.